तो यहां पे इस्टाटिक जीके की औलडी हम लोग सीरीज कर चुके हैं तो कौन-कौन से हो चुके समाधी अस्थल भारत के पर्मुक परेयटान अस्थल भारत के महरपून अस्थालेवं इसमारक भगौलिक उपनाव नदियों की किनारे बसे सहर यानि की टोटल 5-6 टॉपिक अगर आपने नहीं देखा है तो बहुत ही चोटी कम टाइम की वीडियो होती है वह जाकर आप देख लीजए आज हम करेंगे तो पुस्ता के बम लेखाग ये न्यू है करेंट है हम आपको इस्टाटिक भी बहुत ही जल करवा देंगे तो आईए स्टार्ट करते हैं अगर अंधेरे से उजाले की और पुस्ता के लेखा कौन है बताइए चलिए तो अंधेरे से उजाले की और पुस्ता के लेखा कैं अरून जेटली कौन है तो यहां पे है एंसर अरून जेटली अंधेरे से उजाले की और इनकी पुस्ता कभी लिखी गई आपकी एक्जाम में एक से भी देख सकते हो चली बताइए निमने में से कौन सी सम्मेलित नहीं है ये बताइए तो लावा जावे दक्तर की नहीं है लास्ट मैन इंटावर नहीं है वंडे किरकेट इंडियन दा चालेंज बिलकुल नहीं है ये किसकी है या आप कमेंट में लिखेंगे तो डियर लाइ तो चरिए इसका answer क्या है? जानते हैं तो इसका answer है आपको किर्किट सी इस दालाइफ के हुए Ellen border कौन से है तो mian vem ने answer यहाँ पे mention कर दिया है तो आप direct भी देख सकते हैं कौन है तो Ellen border है next चलते हैं हम the taste of the my life के पुस्तक के लेखा कौन है? बताईए The taste of the mile पुस्तक के लेखक कौन है उनने इस पर पुस्तक लेखक था चलिए तो इसका answer है Return to India पुस्तक के लेखक है Wings of the fire किसकी रष्णा है आप नीचे comment में जरो हो लिखे निमलिखित में से कौन सी सुमेलित नहीं है चलिए नाइस आपने अंसर कर लिया होगा तो इसमें कौन से सुमेलित हो Makers of Modern Asia Ram Chandraguha की पुस्तक नहीं है Speaking for my life Cherry Blair की है अभी मैंने उपर पूछा है आपसे शमुंद्र मंथन सीराजा मोहन की है वन इंडियन गर्ल किसकी है तो लीला सेट की है चलिए नेक्स्ट कोशन The idea of the justice के पुस्तक के लेखा कौन है मैं आपको दूसरा भी अंसर दे दू बताइए The idea of the justice क्या आपको लग रहा है कि ये पुस्तक क्या है कुछ वकालत वेगरा से ही सम्बंदित है तो आईए इसका अंसर देखे तो अमर्त सेन की जो की एक अर्थ सास्त्री है और एक बात बताएए नॉबल पुरुस्कार भी इनको मिला हुआ है अर्थ सास्त्री वे वो कौन है नेम कमेंट बॉक्स में लिखेगा तो अमर्त सेन The idea of the justice कि पुस्तक के लेखक है This is the last question The making of the making of बड़ा को मामा पुस्तक के लेखक कौन है बताएए तो चलिए इसके पुस्तक के लेखक है Richard Wolffy कौन से है तो Richard Wolffy है The making of बड़ा को मामा के पुस्तक के लेखक है Richard Richard कौन सी Richard Wolffy है आई होप कि आपको ये चैनल पसंद आया हो पसंद आया तो बिल्कुल इस चैनल को लाइक करें, स्क्राइब करें, शेयर करें थाइंकियो फॉर वाचिंग अस जो आपकी एकजाम में बार बार कोश्चन्स पूछे जाते हैं उन सपर करेंगे ये वीडियो काफी चोटी होती है, दो से तीन मिनट में आप बहुत सारे कोश्चन्स सीख सकते हैं मौलिक अधिकारों का सम्विधान में किस भाग में उल्लेक है? बताईए निमलिखित में से कौन सा अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है तो पूरु सेव मिस्त्रियों को समान काम करने के लिए और समान वेतन पाने का अधिकार कोई भी वेतन सम्बंदी अधिकार मौलिक अधिकार में नहीं है बाकि संगठन बनाने का अधिकार, भासन अभिवेक्ती का अधिकार और सोसन के विरुद अधिकार ये सारे चीज है बट ये नहीं है, आईए नेक्स्ट कोश्चन करते हैं संग या संगठन बनाना किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? संग या संगठन बनाना तो स्वा तंत्रता का अधिकार है नेक्स शलते हैं किस संसोधन द्वारा एक मिनट किस संसोधन द्वारा नागडिके के अधिकारों में संपति का अधिकार को हटा कर इसमें मात्र एक कानूनी अधिकार बना दिया घ्यादा गया कानूनी अधिकार बना दिया है तो किस संसोधन में आप सब को पता है तो यह 44 में updated in चावालिस संसोधन, यानि की 44 में संसोधन में हुआ था बेरोजगार को निशिध तथा इस्त्रियों को क्रै विक्रै पर रोक कौन सा मौली का धिकार लगाता है बताईए कौन सा लगाता है तो शोशन के विरुध अधिकार आपको लगाता है कौन सब कोशन फिर से आप पढ़ लीजे बेरोजगार को निश्ची तथा इस्तरीयों के क्रै विक्रै यानि कि जो आप जैसे कि रोजगार के लिए बहुत सारी लड़कियों को बहुत सारी महिलाओं को जो बेच दिया जाता है खरीदा जाता है तो रोक लगाने सोसन के रिमेडिज का अधिकार याद रखेगा आपका शौरी सौरी एक मिनट जेश्टे सगेंड अर्टिकल 32 में ही हुआ था कोई भी होता है जिस परकार की जो यह आर्टिकल्स होते हैं समेधानिक उपचार्श वेगारा होते हैं यह सब 32 में रिमेडिज जो आप लोग कह सकते हो भारत में मौलिक अधिकारों की रच्छा कौन करता है हमारा बता तो भारत में मौलिक अधिकारों की रच्छा सरवोच्छे नयाले करते हैं निक्षलते हैं 1976 में किस संसोधन धारा भारत के शमीधान में मौलिक अधिकार को जोड़ा गया था यानि कि वो कौन सा संसोधन था जिसमें जोड़ा गया था बताईए 40 में 41 में 42 में और तो मैं आपको बता दू तो 42 में में जोड़ा गया था क्या है questions वो भी बता देती हूँ 1976 में किस संसोधन दोरा भारत के शमिधान को मौलिक अधिकार में जोड़ा गया था तो भारत के शमिधान सोभारत के शमिधान को मौलिक अधिकार में जोड़ दिया गया तो 42 में में समानता का अधिकार यानि कि राइट टू इक्वेलिटी का अधिकार किस आर्टिकल्स में है तो right to equality का अरिकार है आपको 14 to 18 में है यानि कि 14 से लेकर 18 में शमिधान के अनुछेद 25 में से तता धार्मिक सुतंतरता का वर्णन किस में है तो धार्मिक सुतंतरता का वर्णन है आपको 28 में तो I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगे होगी ये टोटल चार मिनट की वीडियो है चार मिनट में आपने बहुत सारे कोशन सीखें जो मैंने कोशन पूछा था कमेट में जरूर जवाब दे थांक्यू फॉर वाचिंग अस तो आईए स्टार्ट करते हैं इसी कोट के साथ कनड़ा का राष्टिया खेल कौन सा है तो कनड़ा का राष्टिया खेल आईश होकी है नेक्शलते हैं USA का राष्टिया खेल कौन सा है बताएए तो USA का राष्टिया खेल है Baseball भारत का राष्टिया खेल कौन सा है ये तो सारे लोग जैनते होंगे तो भारत का राष्टिया खेल है Hockey एक चलते हैं जापान का राष्टिया खेल कौन सा है तो जो से जापान जो से जुडो याद रहेगा तो स्कॉट लेंड का राष्टिय खेल है रगवी फुटबॉल निक्स्ट है देखते हैं इस्पेन का राष्टिय खेल कौन सा है तो इस्पेन का राष्टिय खेल है बुल फाइटिंग बुल फाइटिंग किस देश का राष्टिय खेल है वेरी गुड तो इसकोटलेंड का है आइस होकी किस देश का राष्टी अखेल है अभी आपने उपर पर पढ़ा है तो आइस होकी है कनाडा का अब आईए इसको मिलान कीजिए यह कौन-कौन से है इसमें थोरा आपको टाइम लग सकता है आपको आई होप की स्क्रीन अच्छी दिख रही हो जाता नहीं बस आपके दो मिनट लगेंगे वेरी गुड तो आइस होकी है कनाडा का रगभी फुटबॉल है आपको किसका तो स्पेन का जैसा कि आपने उपर पढ़ा है नेक्स्ट करते हैं अमेर्का काराष्टिय मनुरंजन खेल किसको कहा जाता है तो अमेर्का काराष्टिय मनुरंजन खेल बेस बॉल को कहा जाता है चलिए इसी के साथ हमाँ से विदा लेते हैं मिलेंग नेक्ट वीडियो में थैंक ये फॉर वाचिन अस